नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका MKN news में और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार। आज 26/11 मुंबई हमले की बरसी है। आज से ठीक 14 साल पहले देश की आर्थिक राजधानी मुंबई आतंकी हमले की जिस पीड़ा से गुजरी, आज भी उसकी याद सिहरन पैदा करती है। लेकिन हमारी जांबाज सुरक्षा कर्मियों ने आतंकी करतूत को मुंह तोड़ जवाब दिया था। देश में जब जब आतंकवादियों ने मुंह उठाया है, तब तब देश की सेना ने उन्हें मुंह तोड़ जवाब दिया है, उन्हें परास्त किया है। चाहे फिर वो कारगिल का युद्ध हो या फिर साल 1965 की जंग हो। मुंबई हमले की 14वीं बरसी पर देखिए MKN news की खास रिपोर्ट।
26 नवंबर 2008 की वो शाम हर रोज की तरह आम शाम जैसी ही थी। मुंबई में होटल ताज हमेशा की तरह जगमगा रही थी। अंदर हजारों मेहमान मौजूद थे। कोई ताज में ठहरा हुआ था तो कोई रेस्टोरेंट में डिनर के लिए पहुंचा था। पर किसे पता था कि ढलती शाम के साथ देश की आर्थिक राजधानी आतंकियों की दहशत से दहल जाएगी। 26 नवंबर 2008 को पाकिस्तान के आतंकवादी संगठन लश्कर-ए-तैयबा के 10 आतंकवादियों ने मुंबई के ताज होटल सहित प्रमुख स्थानों पर हमला किया था। 18 सुरक्षा कर्मियों सहित 166 लोगों की जान चली गई थी और 300 से ज्यादा लोग इस हमले में घायल हुए थे। इस आतंकी मुठभेड़ में एनएसजी कमांडोज और मुंबई पुलिस ने मिलकर इस हमले का सामना किया और 9 आतंकियों को मार गिराया गया। जिंदा पाए गए एक आतंकी अजमल कसाब को पकड़ा गया और उसे कोर्ट द्वारा फांसी की सजा सुनाई गई। कसाब को फांसी हमले की चौथी बरसी से 5 दिन पहले 21 नवंबर 2012 को सुनाई गई थी। हमले के बाद महाराष्ट्र के तत्कालीन मुख्यमंत्री विलासराव देशमुख और गृह मंत्री शिवराज पाटिल सहित कई राजनेताओं ने इस्तीफा दे दिया था। आतंकियों ने मुंबई की दर्जन भर जगहों पर हमला किया था। एक अस्पताल, रेलवे स्टेशन, रेस्टोरेंट, एक यहूदी केंद्र और 2 लग्जरी होटल को निशाना बनाया था। इनमें प्रसिद्ध होटल ताजमहल पैलेस भी शामिल थी। करीब 60 घंटे तक भारी हथियारों से लैस 4 आतंकियों ने ताजमहल पैलेस होटल को घेर रखा था। 4 में से 2 आतंकी अब्दुल रहमान बड़ा और अबू अली पास की पुलिस चौकी के सामने एक क्रूड RDX बम लगाकर टॉवर सेक्शन के मेन गेट पर पहुंचे थे। AK-47 गोला बारूद और हथगोलों से लैस आतंकी लोम्बी क्षेत्र में घुसे और रास्ते में जो दिखा उस पर गोलीबारी करते गए। उस दिन आधी रात के करीब मुंबई पुलिस ने ताज को घेर लिया था।
इस समय तक होटल के अंदर कर्मचारियों ने कई मेहमानों को कमरों में बंद कर दिया था। करीब 1 बजे होटल के केंद्रीय गुंबद पर बमबारी की गई और इमारत में भीषण आग लग गई। सेना और दमकल कर्मी उस जगह पर पहुंचे, जिसके बाद निकासी का पहला दौर शुरू हुआ, लेकिन इस समय तक आतंकियों अंधाधुंध गोलीबारी करते रहे। 2 आतंकी शोएब और उमेद पैलेस के दरवाजे से घुसे और पूल साइड एरिया में मेहमानों पर अंधाधुंध गोलियां चलाईं। वहीं आतंकियों ने पूल के किनारे सबसे पहले 4 विदेशी लोगों, एक सुरक्षाकर्मी रविंद्र कुमार और उसके लैब्राडोर कुत्ते को मार डाला था। इस आतंकी वारदात में विदेशी नागरिकों समेत 166 लोगों की जान चली गई थी और 300 से ज्यादा लोग घायल हुए थे। वहीं जवाबी कार्रवाई में 9 आतंकी मारे गए थे और एक आतंकी बच गया था, जिसे साल 2012 में फांसी की सजा सुना दी गई। इस बीच प्रधानमंत्री मोदी ने 26 नवंबर मुंबई आतंकी हमले में शहीद हुए जवानों को नमन किया। पीएम मोदी ने कहा कि 14 वर्ष पहले जब भारत अपने संविधान और अपने नागरिकों के अधिकारों का पर्व मना रहा था, उसी दिन मानवता के दुश्मनों ने भारत पर सबसे बड़ा आतंकवादी हमला किया था। मुंबई आतंकी हमले में जिनकी मृत्यु हुई है, मैं उन्हें अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। MKN news की विशेष रिपोर्ट।